इसुकेसन नमर यूडूब चैनल में आपका हार्दी कमने नहीं है मैं रहार मिसा आप समय के सामने प्रजेंट करना हूँ एक और नहीं वेकेंसी जो की वेकेंसी निकल काई है एफकेट के अंतरगत एफकेट अर्थात Air Force Common Admission Test के रिकारिंग नई वर्तिनीखट का ही है तो क्या है इसकी Legibility Cuterिया ? क्या है इसका Age Limit ? क्या है इसका Exam Pattern ? क्या है इसकी Level ? इन सारी बातों को वीडियो में जानेंगे तो वीडियो में एन तक जरूर बने लहेगा और किस भी सरकारी वेकंसी से जोड़ी पलपल के अबरेट के लिए हमारे चैनल को सबस्काइब करके बेलेकर जरूर देवा दिजेगा तो आए फ्रेंट्स विडियो को करते हैं स्टार्ट अब अगर इसको टैप करते हैं तो टैप करने पर हमारा एक नया विंडोग खुल कर आता है जिसमें यहां पर आपको दिख पाड़ा है कि नेम अप पोस्ट नेम अप पोस्ट क्या है आगे बटके इसकी बात करें इसकी इंपोर्टन डेट्स की तो इंपोर्टन डेट्स की बात करती इसका अप्लिकेशन है वो एक जून 2022 से फिल अफोना स्टार्ट हो जाएगा जो की 30 जून 2022 तक चलेंगे लास्ट डेट आपके अप्लिकेशन की या फी पेमेंट की 30 जून ही रने वाली है अभी इसका एक्जाम डेट और एड्मिर का डेट घोर्षित नहीं किया गया है लेकिन आपके एक्जाम दो ती महिने के अंदर कंड़क्ट हो जाएंगे मैं उसके उपर पूरी स्टैटिजी की वीडियो भी लेकर आऊंगे आपका कोर्स से स्टार्ट हो जाएगा जुलाई 2023 में आनी कि जुलाई 2023 से पहले आपकी जुआइनी करा दी जाएगी अब आपके लिए इसके एप्लिकेशन चार्चे जो रखे गया है वह जेनरल OBC, HTSC, जेनरल कंडिडेट के लिए आपके 250 रपे चार्च रखे गया है वहीं NCC Special Intry वाले कंडिडेट के लिए 0 रूपे इसका चार्च रखा गया है और यह सारे पेमेंट आपको ऑनलाइन मोड से पे करने है अब वहीं बात परे एज लिमिट की तो एपके 2-20-22 के लिए एज लिमिट रखा गया आपका 20 से 24 साथ जो कि अब यह एज जो काउंट होगी वह 17-2023 से काउंट होगी इसका अर्थ क्या है तो इसका अर्थ है कि 17-2023 को यदि आप 20 वर्ष के हो जाते हो तो आप इस फर्म को फिलप कर पाओगे या 17-2023 को आप 24 वर्ष से अधिक हो जाते हो तो आप इस फर्म को फिलप नहीं कर पाओगे यानि कि 17-2023 तक आप 20 प्लस हो जाओ या 17-2023 तक आप 24 के अंदर रहो तो ही आप इस फर्म को फिलप कर पाओगे फिर महीं बात कर ले आगे अग बढ़ के Ground Duty Technical, Non-Technical के लिए तो इसके लिए एज रखा गया है 20-26 साल Flying Branch के लिए 20-24 साल एज रखा गया है ठीक है अब आगे बढ़ के बात के लिए Post Details की तो इसमें आपका Post Details है आगे बढ़ के LGBT Cateria को मैं बता हूँ तो यहाँ पे आप Post के बारे में देख पा रहोंगे F-CAT, F-CAT Ground Duty Technical, F-CAT Ground Duty Non-Technical, Metrology Entry, NCC Special Entry अब इन सब के लिएक इलिजबिटी Cateria के बात करें तो F-CAT Flying Branch के लिए आपका जो होना चाहिए BA, BTEC या 10 प्लस 2 से आपको Physics और Math के साथ graduation भी होना चाहिए और 10 प्लस 2 आपके Physics और Math के साथ होने चाहिए वही एन्जियरिकल इंजियरिंग, Electronics की बात करें इसमें आपके Engineering होने चाहिए ठीक है आपके 10 प्लस 2 में 60% Marks होने चाहिए और Physics और Math के साथ होने चाहिए फिर Aeronautical Engineering, Mechanical की बात करें इसमें Degree in Mechanical, Engineering, Industrial और Engineering, Aeronautical ये सारी कुछ होने चाहिए 10 प्लस 2 पास होना चाहिए वह भी 60% Marks के साथ वही आगे बात करें तो Ground Duty Non-Technical जो की सारे प्रकार के बच्चे इसमें Fill Up कर पाएंगे Ground Duty Non-Technical में ठीक है फ्रेंट जो बच्चे graduate होंगे चाहिए वह किसी भी एस्ट्रीम से graduation क्यों न कर रहके हो वह इस form को Fill Up कर पाएंगे तो Bachelor degree in any extreme with least minimum 60% Marks यानि कि जिनका graduation में 60% Marks होगा वह इस form को Fill Up कर पाएंगे और Physical Criteria के बात के तो Height 157 cm मेल की और Female की 152 cm माई गए है वही आपके Non-Technical में Accounts Branch के लिए Become आपका होना चाहिए graduation में ठीक है 60% Marks के साथ तो आप इस के लिए Fill Up कर पाएंगे form वही NCC Special Intry की बात करें तो Flying Branch के लिए NCC Airwings Senior Division C Certificate and Other Details पर Flying Branch Erisivity वो होनी चाहिए तो आप इस Flying Branch के लिए NCC की तरफ से आप Participate कर पाएंगे वही Metrological Entry के लिए For Erisivity Criteria इसके लिए आप notification को पढ़ सकते हैं जो की notification आपको यहाँ पर दे रखा है जिसको मैं Telegram पर भी available करवा दूँगा यहाँ पर आप डाउंडोर notification करके सारी चीजों को पढ़ सकते हैं और यहाँ जो notification यानि apply online का link है वह start होगा आपके 16222 से आपका apply का link start होगा यहाँ जून 2022 से apply कर सकेंगे आप जितने भी यह के उमीदवार है ठीक है आप सिलेवस की बात करें तो सिलेवस पर मैं एक अलग से वीडियो लेकर आऊंगा तो फ़र स्वीडियो कसे लागी कमेंट में जड़ो बताएगा और किसी भी सरकारी वैकरसे से जुड़ी पलपल के अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सकाइब करके बेल आइकान जब दबा लीजएगा तो मिलते हैं पने नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए जय हिंग जय भारत वन्द मात्रम